हेलो फ्रेंड्स, आज की breakfast recipe या फिर स्नैक्स की रेसिपी बहुत ही ख़ास और बहुत ही स्पेशल होने वाला है। ये खाने में जितना टेस्टी होता है और crispy बन करके तैयार होता है, घर में इजीली सामान जो भी अवेलेबल होता है उसी से आप लोग इसे फटाफट से बनाकर तैयार कर सकते हैं। कोई भी सामान इधर उधर से लाने की ज़रूरत नहीं होता है। इसे आप चाहें तो मॉर्निंग में breakfast के लिए बनाकर तैयार कर सकते हैं, इवनिंग में tea time snacks के लिए या फिर बच्चों के टिफ़िन के लिए भी फटाफट से इस नाश्ते को बनाकर आप लोग तैयार कर सकते हैं। तो चलिए आज की बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही इंटरेस्टिंग सी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले कच्चा आलू लेना है। तो हमने यहाँ पर एक कच्चा आलू छील करके अच्छे से धो करके ले लिया है। इसे ग्रेटर के पतले वाले होल से ग्रेट कर लेना है और हाँ, इसे पानी में ही ग्रेट करना है जिससे आलू बिल्कुल भी काला नहीं पड़े और जितना भी आलू से स्टार्च निकलता है पानी में आ जाए। इस तरह से आप देख सकते हैं पानी क्लाउडी हो गया है। तो इसे नल के नीचे ले जाकर कम से कम तीन से चार बार साफ पानी से धो लेना है जिससे ये बिल्कुल क्लीन हो जाए। तो इसे स्टेनर में इसी तरह से रख देते हैं। तब तक हम लोग गैस की तरफ चलते हैं। गैस के ऊपर कोई भी एक कढ़ाई रख दीजिए और जब कढ़ाई अच्छे से गर्म हो जाए फिर इसमें एक से दो छोटी चम्मच तेल डालना है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा तेल का यूज़ नहीं करना है, जो भी आप कुकिंग ऑयल खाते हैं ले सकते हैं। और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए फिर इसमें हाफ टी स्पून सरसों या फिर राई के दाने ऐड कर देना है और इसे चटकने तक भून लेना है। फिर इसमें बारीक कटा हुआ एक हरी मिर्च ऐड कर देंगे। मिर्च आपको यहाँ पर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, अपने चॉइस के अकॉर्डिंग डालना है, कितना आपको तीखा खाना पसंद है उसी के अकॉर्डिंग। और साथ में डालना है बारीक कटा हुआ या फिर ग्रेट करके थोड़ा सा अदरक और इसे अच्छे से भून लेना है जिससे कि हरी मिर्च और अदरक का कच्चापन निकल जाए। इसके बाद एक छोटे साइज़ का प्याज को बारीक काट लेना है। यहाँ पर हमने एक छोटा साइज़ का आलू लिया है, मतलब मीडियम साइज़ का आलू लिया है। इसी हिसाब से आपको छोटे साइज़ का एक प्याज लेना है और इसे बारीक काट करके लेना है और इसे तेल में डालने के बाद मिक्स कर लेना है। बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है प्याज। और इसमें बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च और साथ में ऐड कर देना है बारीक कटा हुआ या फिर ग्रेट करके गाजर। यहाँ पर सब्जी आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जो भी आपको सब्जी खाना पसंद है उन्हीं सब्जियों को आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं और जो सब्जी आपको पसंद नहीं है उन सब्जियों को आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। यहाँ पर कोई भी कप या फिर बाउल इस तरह से सेट कर लेना है। इसी से हमें पानी मेजरमेंट करके डालना है। तो इसी कप से वन कप और हाफ कप पानी ऐड करना है, मतलब डेढ़ कप पानी का यूज़ करना है।
और पानी डालने के बाद मिक्स कर लेना है और इसे थोड़ा सा बॉईल कर लेना है। मतलब सारे सब्जियों को एक उबाल आने तक कुक कर लेना है, जिससे ये हाफ कुक हो जाए। बहुत ज़्यादा ओवर कुक सब्जियों को नहीं करना है। और साथ में डाल देना है नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और यहाँ पर दो पिंच हल्दी ऐड करना है। हल्दी बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, बस हल्का सा हल्दी डालना है जिससे नाश्ते के ऊपर एक हल्का सा कलर आ जाए। मिक्स कर लेना है और एक उबाल आने तक इसे कुक कर लेना है। तब तक हम लोग आलू चेक कर लेते हैं। यहाँ पर आलू से सारा पानी ड्रेन आउट हो चुका है, आप लोग देख सकते हैं। आलू को सब्जी में मिक्स कर देना है और इसे मिक्स करने के बाद एक उबाल आने तक पका लेना है। बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है क्योंकि आलू के लच्छे बहुत पतले हैं और ज़्यादा मैसी हमें नहीं करना है। इसके बाद उसी कप से, जिस कप से आपने पानी मेजरमेंट करके लिया है ना, उसी कप से सूजी लेना है और सूजी धीरे धीरे करके ऐड करते जाना है और मिक्स करते जाना है। सूजी पानी बहुत ज़्यादा सोखता है तो मिक्स करने के बाद अगर आपको लगे कि ये ड्राई लग रहा है तो उस समय आप एक से दो छोटी चम्मच पानी डाल सकते हैं। अगर आपको पानी की ज़रूरत हो तभी आपको पानी ऐड करना है या फिर इसी में पानी में अच्छे से मिक्स हो जाए तो पानी ऐड नहीं करना है। तो ये थोड़ा सा ड्राई लग रहा है तो हम यहाँ पर दो छोटी चम्मच पानी ऐड कर देंगे और मिक्स करने के बाद ये डो फॉर्म में आ जाता है, इस तरह से आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है और इसे ढककर 10 मिनट तक इसी तरह से छोड़ देना है, जिससे अपने स्टीम में ये अच्छे से कुक हो जाए और थोड़ा सा ठंडा हो जाए। तो हमने इसे अच्छे से ठंडा होने के बाद ट्रांसफ़र कर लिया है एक बड़े से बाउल में। अब इसमें ऐड कर देना है हाफ टी स्पून जीरा। तो यहाँ पर साबुत जीरे का यूज़ करना है और साथ में हाफ टी स्पून चिली फ्लेक्स और साथ में ऐड करना है थोड़ा सा दो पिंच के करीब ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च का पाउडर और साथ में ऐड करना है खूब ढेर सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इन सब मसाले को आपको यहीं पर ऐड करना है। अगर पहले ऐड कर देंगे तो ये सारे काले पड़ जाएंगे, इनका रंग मतलब हल्का पड़ जाएगा, फीका फीका सा लगेगा देखने में। इन सबको डालने के बाद हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लेना है और इसे मिक्स करते हुए एक डो के फॉर्म में बना लेना है। इस तरह से आप देख सकते हैं इतना मेजरमेंट पानी में बिल्कुल परफेक्ट डो बन करके तैयार हुआ है, नहीं ज़्यादा सॉफ्ट और नहीं ज़्यादा टाइट। इसी तरह से बनाकर आपको तैयार कर लेना है। हाथ धोने के बाद थोड़ा सा तेल हाथ में लगा लीजिए इस तरह से और दोनों हाथ को ग्रीस कर लीजिए, जिससे कि बॉल बनाते समय हाथ में बिल्कुल भी चिपके नहीं। और दो बड़े साइज़ का बॉल बना करके रेडी कर लेना है। इस तरह से आप देख सकते हैं। अब कोई भी चॉपिंग बोर्ड ले लीजिए इस तरह से, या फिर कोई भी चकला ले सकते हैं और उसमें एक से दो ड्रॉप तेल डालना है और इस बॉल को रोल करते हुए हमें एक पतला रोल बना करके रेडी करना है। इस तरह से आप लोग देख सकते हैं।
आप चाहें तो छोटे-छोटे बॉल भी बनाकर तैयार कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से बनाकर तैयार करेंगे ना तो सारे breakfast, सारे स्नैक्स एक ही साइज़ का बन करके रेडी होगा, जो देखने में भी काफ़ी अच्छा लगेगा। तो आप इसी तरह से बना करके बॉल तैयार करें। अब एक बॉल लेना है और इस तरह से हथेली से प्रेस कर लेना है और दोनों साइड से फिंगर से प्रेस करते हुए हमें एक कटलेट का शेप दे करके तैयार करना है। बहुत ही आसानी से बन जाता है, आप लोग देख सकते हैं। और इसे थोड़ा सा मोटा ही रखना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। इस तरह से आप देख सकते हैं थिकनेस। और इसी तरह से सारे नाश्ते को बना करके हमें तैयार कर लेना है। इस तरह से आप देख सकते हैं कि हमने सारे यहाँ पर बना करके रेडी कर लिया है। और यहाँ पर गैस के ऊपर तेल गर्म होने के लिए हमने पहले से ही रख दिया है। और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए फिर एक एक करके स्नैक्स जितना आ जाए एक बार में उतना आपको ऐड कर देना है। यहाँ पर गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखना है और दोनों तरफ से उलटते पलटते हुए crispy होने तक फ्राई कर लेना है। अगर आप इस नाश्ते को डीप फ्राई करना नहीं चाहते हैं तो आप कम तेल में सेलो फ्राई भी कर सकते हैं। तो आपकी चॉइस है, आप डीप फ्राई करना चाहते हैं या फिर सेलो फ्राई, और crispy होने तक फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कलर कितना प्यारा बन करके आया है और बहुत ही crispy और क्रंची बन करके रेडी हुआ है और बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार हुआ है। तो एक बार इस नाश्ते को आप लोग ज़रूर ट्राई करें, आप लोग को बहुत पसंद आएगा। तो मिलते हैं इसी तरह के एक और नई और इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। आप इस कटलेट को हरी धनिया की चटनी या फिर सॉस के साथ गर्मा-गर्म इंजॉय कर सकते हैं। Thanks for watching.